सुप्रभातम। दिनांक छः पाँच दो हज़ार बीस। कक्षा नौ, विषय हिंदी, पाठ्य पुस्तक कृतिका, पाठ मेरे संग की औरतें, पृष्ठ इक्कीस से चौबीस, भाग पाँच। संबंधित पृष्ठ से कठिन शब्दों के अर्थ दिए गए हैं। कठिन शब्दों के अर्थ के पश्चात जो विश्लेषण के बिंदु हैं, लेखिका की बहनें एवं भाई, उसका हम अध्ययन करेंगे। आप सभी भैया बहन अच्छी तरह से वाकिफ हैं कि लेखिका पूर्व की कक्षाओं में स्वयं के बारे में वर्णन करने के बाद आज की कक्षा में हम लेखिका के भाई बहनों का वर्णन करेंगे। परदादी की मन्नत के कारण लेखिका और उनकी बहनें कभी किसी हीन भावना की शिकार नहीं हुई। लेखिका को छोड़कर उनकी चार बहनें थी। परदादी की तरह ही लेखिका की चारों बहनें भी लिख से हट कर चलती रही। सबसे बड़ी बहन थी मंजुल भगत। शादी के बाद जैन नाम छोड़कर पति का नाम ग्रहण कर लिया और प्रसिद्ध लेखिका बनी। दूसरी बहन का नाम था मृदुला गर्ग, अर्थात स्वयं लेखिका। ये भी शादी के बाद पति का नाम गर्ग अपने नाम में जोड़ ली। लेखिका और उसकी बहन को नाम बदलकर लिखने के कारण पोंगापंथी, घर घुसू जैसे शब्द भी सुनने पड़े। तीसरी बहन का नाम गौरी उर्फ चित्रा एवं चौथी बहन का नाम रेणु था। चित्रा और रेणु लेखन के क्षेत्र में नहीं आई। पांचवी बहन अचला अंग्रेजी में लिखती हैं और भाई राजीव लेखक हैं। छोटी बहन रेणु बीए करना नहीं चाहती थी, परंतु पिताजी का मन रखने के लिए जैसे तैसे बीए कर लिया। वह दृढ़ निश्चयी थी। रेणु अपने अनुसार जीना जानती थी।
गर्मियों में स्कूल से वापसी के समय पिताजी लाने के लिए गाड़ी भेजा करते थे। अचला गाड़ी में बैठ जाती थी, परंतु रेणु पैदल आती थी। वह कहती, थोड़ा सा रास्ता गाड़ी में बैठकर तय करना सामंत शाही का प्रतीक है। सच बोलने में माँ से दो कदम आगे थी। तीसरी बहन चित्रा स्वयं कम, दूसरों को ज़्यादा पढ़ाती थी। इस कारण उसे अच्छे अंक नहीं आते थे। एक लड़के को पसंद कर उससे शादी कर ली। सबसे छोटी अचला ठीक से पढ़ाई लिखाई की, पिता की इच्छानुसार शादी की, पत्रकारिता में दाखिला लेकर पढ़ाई भी की थी। वह लीक पर चलती प्रतीत हुई, परंतु तीस वर्ष पार करते ही लिख से विद्रोह किया और लेखिका बन गई। निष्कर्ष रूप में हम कह सकते हैं कि थोड़ा बहुत सभी बहनों में लिख से हटने का गुण रहा, परंतु घर गृहस्थी और विवाह के परंपरागत तरीके को किसी ने नहीं छोड़ा। भैया बहन, कल हम लेखिका की शादी के बाद के जीवन पर चर्चा करेंगे। इस पर आधारित गृह कार्य आपको दिए जा रहे हैं, जो निम्न हैं। गृह कार्य के अंतर्गत प्रश्न एक, लेखिका की बहनें हीन भावना का शिकार नहीं हो पाई, इसका क्या कारण था? दूसरा प्रश्न है, सच बोलने में माँ से दो कदम आगे कौन थी? आप सभी प्रश्नोत्तर अवश्य लिखेंगे। धन्यवाद।